4GSCHOOL के online तर्ज तालीम में आप तमाम का इस्तकबाल है। चौथी जमात, सबक नंबर 8, Shafiuddin Nayyer। इस सबक की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल 4GSCHOOL को सब्सक्राइब करें, बेल ICON को प्रेस करते वक्त ऑल पर प्रेस करें। प्लेलिस्ट में से आप इसे देख सकते हैं चौथी जमात की, या फिर इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में हमने सबक की लिंक दी है, आप वहां से भी उसे देख सकते हैं। आज की इस वीडियो में इस सबक के सवाल और जवाब हल करने वाले हैं हम, तो चलिए इसकी शुरुआत करते हैं। सबक नंबर 8, Shafiuddin Nayyer। एक जुमले में जवाब लिखिए। वालिद के इंतकाल के वक्त नैयर साहब की उम्र कितनी थी? जवाब, वालिद के इंतकाल के वक्त नैयर साहब की उम्र 7 साल थी। सवाल नंबर 2, अपने गुजारे के लिए नैयर साहब क्या करते थे? जवाब, अपने गुजारे के लिए नैयर साहब मेहनत मजदूरी करते थे, कभी-कभी अखबार भी बेचते थे। सवाल नंबर 3, अगर कोई नैयर साहब के साथ अच्छा सुलूक करता तो वो क्या करते थे? जवाब, अगर कोई नैयर साहब के साथ अच्छा सुलूक करता तो वो जगह-जगह इसका जिक्र करते थे। सवाल नंबर 4, नैयर साहब ने बच्चों के लिए कितनी किताबें लिखी? जवाब, नैयर साहब ने बच्चों के लिए 70 से ज़्यादा किताबें लिखी। सवाल नंबर 5, नैयर साहब की ज़िंदगी से क्या मालूम होता है? जवाब, नैयर साहब की ज़िंदगी के हालात से मालूम होता है कि इंसान मेहनत और लगन से इल्म हासिल करे तो एक अच्छा और कामयाब इंसान बन सकता है। सवाल नंबर 6, नैयर साहब का इंतकाल कब और कहाँ हुआ? जवाब, नैयर साहब का इंतकाल 30 जनवरी 1978 को दिल्ली में हुआ। अगला सवाल है, मुख्तसर जवाब लिखिए। नैयर साहब की वक्त की पाबंदी का वाक़या बयान कीजिए। जवाब, एक मर्तबा जलसे की सदारत के लिए जाते वक्त रास्ते में किसी के मिलने की वजह से नैयर साहब को देर हो गई तो वो जलसा गाह तक दौड़ते हुए पहुंचे और इस तरह वो ठीक वक्त पर पहुंच गए। सबक की मदद से खाली जगहों को मुनासिब अल्फाज से पुर कीजिए। एक बहुत प्यारी नज़म डैश तुमने भी पढ़ी है। एक बहुत प्यारी नज़्म बाग की सैर तुमने भी पढ़ी है। नैयर उनका डैश है, नैयर उनका तखल्लुस है। दिल्ली में रहकर नैयर साहब ने डैश भी सीखी। दिल्ली में रहकर नैयर साहब ने किताबत भी सीखी। लिखिए कि ज़ैल के जुमले सही हैं या गलत। नज़्म लब पे आती है दुआ नैयर साहब की लिखी हुई है, ये जुमला गलत है। नैयर साहब का पूरा नाम मोहम्मद शफ़ीउद्दीन था, ये जुमला सही है। इमाम साहब ने उन्हें अलीगढ़ के एक अच्छे SCHOOL में दाखिल करवा दिया, ये जुमला गलत है। वो दिल्ली के एक SCHOOL में मुदर्रिस हो गए, ये जुमला सही है। अगला सवाल देखते हैं, गौर करके बताइए Shafiuddin Nayyer की कौन सी खूबी आपको ज़्यादा पसंद आई? जवाब, Shafiuddin Nayyer साहब की बच्चों की तरह साफ सुथरी नीयत और खुश रहना हमें बहुत ज़्यादा पसंद आया।
अब ये सरगर्मी का सवाल है, इसमें हमने हमारे हिसाब से जवाब दिए हैं, आप चाहे तो कुछ और भी लिख सकते हैं। ऐसे पांच शायरों के नाम लिखिए जिनकी नज़में आप पढ़ चुके हैं। यकीनन आपने बहुत सारी नज़में पढ़ी होंगी। हमने इनमें से पांच शायरों का नाम दिया है, आप उनके बारे में मालूमात लीजिए और फिर आप इसके अलावा भी लिख सकते हैं। पहला है तिलोक चंद महरूम, दूसरा Shafiuddin Nayyer, तीसरा मंजूर हाशमी, चौथा अल्ताफ़ हुसैन हाली और पांचवा नाम है अल्लामा इकबाल। इस तरह यहाँ इस सबक के सवाल जवाब मुकम्मल होते हैं। अगले सबक की वीडियो और सवाल जवाब के लिए हमारे चैनल 4GSCHOOL को सब्सक्राइब करें। बेल ICON को प्रेस करते वक्त आपको तीन बेल नजर आएंगी, जिसमें से आपको प्रेस करना है सबसे ऊपर की बेल ऑल पर, तभी आपको हमारी नोटिफिकेशन मिलेगी। इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों और सहेलियों के साथ शेयर ज़रूर करें।